Hello Everyone, Welcome to Chemistry Class and Today's Topic is Calculation of Conductivity and Cell Constant. Now, अब हम करेंगे Calculation of Conductivity and Cell Constant. अब Conductivity आपको पता है, क्या होती है, that is K या कपपा and Cell Constant को हम डिनोट कर देते हैं, G स्टार से, G स्टार. और also it is L by A, L by A भी कह सकते हैं, या फिर G स्टार, दोनों यह फॉर्मूले में यूस होते हैं, तो इनका Relation क्या है? तो इसका बहुत छोटा सा फॉर्मूला है, जो आपने अल्रेडी पढ़ दिया है, कि Conductivity और Resistivity का क्या Relation होता है? या के और रो का क्या Relation होता है? तो Conductivity और Resistivity इनवर्स होते हैं एक दूसरे के, इनवर्सली प्रपोर्शनल होते हैं, और आपने रो का भी फॉर्मूला पढ़ रखा है, अल्रेडी आपको पता है कि रो इस इक्वल टू R into A by L की भी आपने पढ़ा है, बस अभी इस रो की जो वैलू है, वो इस जगे हमें पूट कर देनी है, and you will get the Relation of Conductivity and Cell Constant. तो देखते हैं क्या होता है भी, तो के या कपपा इस इक्वल टू, इक्वल का साइन आएगा यहाँ पे, अब वन अपन रो, रो की जगे हमें क्या रखना है, R into A by L, ठीक है, और अभी मैंने बताया कि L by A क्या है, L by A ही है, Cell Constant, जिसे हम G star से denote कर देते हैं, ठीक है, तो यह जो L by A है, that is Cell Constant, और इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, कि Conductivity कपा is equal to 1 by R into L by A लिखें, या फिर हम G star लिख सकते हैं यहाँ ठीक है, और आपको 1 by R का relation भी पता है, कि 1 by R क्या होता है, Resistance का inverse क्या होता है, Conductance, और जिसे हम denote करते हैं, G से, ठीक है, तो K conductivity, G conductance, and G star is Cell Constant, इसको हम words में भी लिख लेते हैं, क्योंकि इसमें confusion हो सकता है, G और G star में, तो this is conductivity, conductivity is equal to G conductance into cell constant, ठीक है, कभी ऐसा भी हो सकता है, कि numerical में G की जगे, या conductance की जगे, Resistance given है, तो हम यह वाला formula लगा सकते हैं, कभी conductivity की जगे, Resistivity given होगा, तो हम K की जगे, 1 upon rho रख सकते हैं, यह वाला formula, conductivity is equal to 1 by resistivity, ठीक है, तो जैसा भी numerical होगा, जो भी चीज़े required होगी, उसी के according हम formula put कर लेंगे, ठीक है, तो यह बहुत important है relation, numerical के point of view से, यह आपको note करना है, तो हम नुमेरकल करेंगे, पर द argu उसी फोर्मूले पर पेस्ट, अब हम नुमेरकल करेंगे, औक्या आपकोなるほど आपको चैनलीक केशनी के स्टक यह वाला NA can dh don a. 1500 ohm is the resistance then what is the cell constant cell constant जिसे हम G star से denote करते हैं या फिर L by A से denote करते हैं तो वही है cell constant यह find out करना है and second part भी है इसका if the conductivity of 0.001 molar this is the concentration case of solution is 0.146 into 10 is to power minus 3 साइमन सेंटीमिटर इन्वर्स then calculate molar conductivity molar conductivity means lambda M denote कर आपको calculate करना होगा तो पहले हमें cell constant निकालना है then उसके बाद molar conductivity निकाल ली है तो firstly हम क्या करेंगे जो चीजे given है पहले उनको हम देखेंगे तो resistance of conductivity cell containing 0.001 molar caseal is 1500 ohm तो आर क्या है resistance है कितना है ये 1500 1500 ohm ये तो हो गया resistance और निकालना हमें G star that is cell constant ये find out करना है और साथ में given क्या है conductivity conductivity भी given है means k कपपा ये 0.146 इन्टो 10 रिस तो पावर माइनस 3 साइमन सेंटीमिटर इन्वर्स ठीक है और लेमडा में find out करना है तो साथ साथ हम ये भी लिख लेते हैं दो चीजे में बतानी है तो अभी relation आपको याद होगा g star resistance या conductance का क्या relation होता है with conductivity तो वो relation मैं यहाँ लिख रही हूँ that is k कपपा is equal to g लिख सकते हैं या फिर 1 by r लिख सकते हैं पिकाज यहाँ पर resistance given है तो हमने 1 by r ले लिया अगर conductance होती तो हम यहाँ पर सिधे g लिखते 1 by r की जगे g और into g star यह formula है जो हमें use करना है अब यह given है और यह भी given है तो हम यह आसानी से find out कर लेंगे ठीक है ना तो g star is equal to k into r कपा into resistance कपा है 0.146 into 10 is power minus 3 and resistance कितना है 1500 ohm अब आप इसको calculate कर लिजे आप इसको calculate करेंगे तो answer आएगा 2.19 into 10 raise to power minus 1 यह हमारा g star यह cell constant है और इसकी जो unit होती है वो centimeter inverse है ठीक है यह inverse क्यों लिखा हमने centimeter में because आपको पता है कि जो g star है वो l by a भी तो है ठीक है तो l क्या है centimeter में होता है और a क्या है area of cross section है centimeter square में है तो एक centimeter कट गया और क्या बच गया centimeter inverse तो इसकी unit हो गई centimeter inverse की अभी हमें second part भी करना है lambda m या molar conductivity निकालनी है वो क्यासे निकालेंगे वो हम formula यूज़ करके निकाल लेंगे तो formula क्या था हमारा molar conductivity और conductivity का relation lambda m lambda m is equal to conductivity upon concentration into thousand ठीक है और conductivity कितनी given है conductivity question में ही given थी यह 0.146 into 10 की पावर में आ गया minus 3 साइमन पर सेंटिमीटर और concentration भी given है that is 0.001 molar ठीक है concentration given है और इसको जब हम solve करेंगे lambda m हमारा कितना आएगा आप रोग कैल्किलेट करिए इसका answer आएगा calculation के बाद में आएगा 146 साइमन सेंटिमीटर स्क्वेर और मोल का inverse आप भी calculate करिए और cross check करिए कि answer यही आ रहा है क्या ठीक है तो इस तरीके से यह formula यूज करके cell constant का formula यूज करके हम numericals easily calculate कर सकते हैं तो I hope सारे topics आपको clear हो गया होंगे और यूमेर कल भी तो thank you for watching तो